हाय गाइस, मेरा YouTube channel FANTASY FDT11 पे आपका स्वागत है। आज मैं ड्रीम इलेवन में फुटबॉल की टीम प्रोवाइड करूंगा जो sydneyfc बनाम centralcoastmariners FC के बीच जो मैच है, मैं उसी की टीम प्रोवाइड करूंगा गाइस। तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक देखिए। मैं जो भी अपडेट दूंगा, जो भी सजेस्टेड प्लेयर के बारे में बोलूँगा, आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो। तो यहाँ पर पे sydneyfc और centralcoastmariners FC के बीच जो मैच जब, जब भी होता है, काफ़ी फाइटिंग मैच होता है। तो यहाँ पर पे sydneyfc यहाँ पर पे पिछले पाँच मैच जो दोनों टीम के बीच हुआ था, चार मैच जीत चुका था और एक मैच सिर्फ centralcoastmariners ने जीत पाए। लास्ट मैच यहाँ पर से तीन एक से सिडनी ने मैच जीता था। तो यहाँ पर पे sydneyfc अभी तक पॉइंट्स टेबल पे पाँच नंबर पे है। इक्कीस मैच खेल के नौ मैच जीता है, चार मैच ड्रॉ किया है, आठ मैच हारे हैं। उनके पास यहाँ पर पे यहाँ पर भी नौ मैच जीता है, तो यहाँ पर से इकतीस पॉइंट है उनके नाम। और लास्ट पाँच मैच में दो जीत, दो ड्रॉ और एक हार है। लास्ट मैच दो एक से उनको हार मिला था वेलिंगटन फोनिक्स एफसी के साथ। और यहाँ पर पे सेंट्रल कोस्ट मेरिनर्स तो इस सीज़न काफ़ी बढ़िया कर रहा है, क्योंकि अभी तक दो नंबर पॉइंट्स टेबल पे है। इक्कीस मैच खेल के बारह मैच जीता है, चार मैच ड्रॉ किया है, पाँच मैच हारे हैं। उनके पास चालीस पॉइंट है और लगभग लास्ट पाँच मैचों में पाँचों मैच जीत मिला है उनको। और यहाँ पर पे लास्ट मैच में तीन जीरो से यहाँ पर पे मकर्थर एफसी के साथ जीता है। तो आज का मैच अगर जीतेगा तो वेलिंगटन फोनिक्स के साथ यहाँ पर से तैंतालीस पे नंबर वन पे आएगा, क्योंकि उनका गोल डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। गोलकीपर ऑप्शन पे दो चॉइस रहेगा, एक है वुकोविच और एक है रेडमाइन। और यहाँ पर से मैं रेडमाइन को मेरे टीम में पिक करना चाहूँगा, क्योंकि सेंट्रल कोस्ट मेरिनर्स लाजवाब फॉर्म में है। डिफेंडर यहाँ पर पे सेंट्रल कोस्ट मेरिनर्स के काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रह सकता है। यहाँ पर पे आ, फेरेल, क्योंकि एक गोल दो असिस्ट है, अभी तक आज का मैच स्टार्ट करेंगे। ग्रैंड को ले सकते हो, तीन गोल दो असिस्ट, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है उनका अभी तक। तो यहाँ पर पे ग्रैंड, फेरेल, कुटनी पार्किंग्स को अपने टीम पे ले सकते हो, ये भी काफ़ी शानदार है। दो गोल अभी तक अपनी टीम के लिए मार चुका है। मैं उनको भी मेरे टीम में पिक करना चाहूँगा। नहीं तो यहाँ पर से कल तक को ले सकते हो। कल तक यहाँ पर पे दो गोल एक असिस्ट, काफ़ी अच्छा टैकल इंटरसेप्शन कर सकता है ये खिलाड़ी, तो यहाँ पर से काफ़ी इम्पोर्टेंट भी रहेगा। और यहाँ पर पे डोका एक अच्छा चॉइस रहेगा, क्योंकि ये जो खिलाड़ी है ये गोल दाग सकते हैं राइट विंग से, काफ़ी अगर अच्छा यहाँ पर से करता है। एक गोल चार असिस्ट, उड़ीसा के विरुद्ध तो ये दो गोल दाग चुका था। अगर पेनल्टी होंगे, मेन प्लेयर नहीं रहेंगे तो डोका पेनल्टी मार सकता है, तो डोका एक अच्छा चॉइस रहेगा।
उसके बाद यहाँ पर से मिडफील्डर ऑप्शन पे काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा जेक लोली, आठ गोल छः असिस्ट है उनके नाम। कैसीरास एक अच्छा चॉइस रहेगा, दो गोल चार असिस्ट है। ब्रैटन के नाम दो असिस्ट है। तो यहाँ पर पे लोली, कैसिरेस और यहाँ पर पे जो एक खिलाड़ी रहेंगे वो रहेंगे निसा बेट। काफ़ी यंग टैलेंट है, नेशनल टीम ऑस्ट्रेलिया के तरफ से भी खेल चुका है ये खिलाड़ी, काफ़ी अच्छा असिस्ट क्रिएट कर सकता है। दो गोल सात असिस्ट अभी तक उनके नाम है। यहाँ पर पे निसा वेट को पिक किया और अभी तक के लिए यह रहेगा मिडफील्डर, डिफेंडर और गोलकीपर। स्ट्राइकर के ऑप्शन पे यहाँ पर पे रॉबर्ट मार्क एक अच्छा चॉइस रहेगा, छः गोल है उनके नाम। टोरेस के नाम ग्यारह गोल है। यहाँ पर पे एडमोनसन एक गोल अभी तक। फेवर तो गोमेस अब आज का मैच खेलेगा या नहीं खेलेगा कोई भी कंफर्म नहीं है, अगर खेलेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस रहेगा। उसके बाद यहाँ पर पे जो खिलाड़ी रहेगा कुचेरिस्की, मैं इनको पिक करूंगा। अगर गोमेज खेलेंगे तो इसको हटा के गोमेज को ले लेना। कुचेरिस्की के नाम भी यहाँ पर पे दो गोल तीन असिस्ट है। तो यहाँ पर पे मार्क, टोरेस और कुचेरिस्की को मेरे टीम में पिक करूँगा। तो ये रहेगा अभी तक मेरा टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा जेक लोली। उसके बाद यहाँ पर पे काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा। यहाँ पर पे जो खिलाड़ी रहेगा टोरेस, नीजा वेट, मार्क, कैसीरेस, काफ़ी बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन आएगा। अगर टोरेस खेलेंगे टोरेस भी काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा। तो यहाँ पर पे मेरा जो कैप्टन यहाँ पर पे रहेगा, यहाँ पर पे लोली को मेरी टीम में कैप्टन बनाएंगे, वाइस कैप्टन यहाँ पर पे टोरेस को बनाएंगे। अभी तक के लिए यह मेरा फाइनल टीम रहेगा। टेलीग्राम चैनल पे आपको लाइनअप के बाद मेरा टीम प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे और कमेंट बॉक्स पे दिया होंगे, जाके ज्वाइन हो जाओ। Bye bye.